ओके, आज स्टार्ट कर रहे हैं हम बायनोमियल नॉमेनक्लेचर से स्टार्ट कर रहे हैं। इससे पहले हमने स्टार्ट किया था चैप्टर इंट्रोडक्शन से और बायोडाइवर्सिटी पोर्शन हमने प्रीवियस क्लास जो अपलोड किया था, उस प्रीवियस क्लास में जो अपलोड किया था वो था। आज जो हम स्टार्ट कर रहे हैं बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर से स्टार्ट कर रहे हैं। बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर जो है वो सिस्टम है बाय एक नॉमेनक्लेट का किस किस तरह हम जो नेम प्रोवाइड करें। तो स्टार्टिंग में फर्स्ट आया था नॉमेनक्लेचर में बाइनोमियल का। इससे पहले ही बहुत सारे सिस्टम ऑफ नॉमेनक्लेचर्स दिए गए थे, लेकिन वो काफ़ी जनरल थे, कोई साइंटिफिक पर्पज़ नहीं निकला, तो वो आज तक कंसीडर किए जाते हैं, स्टडीज़ में कंसीडर किए जाते हैं कि किसने क्या क्या दिया था। वो अभी हम नेक्स्ट चैप्टर जब सेकंड चैप्टर में डिस्कस करेंगे एनसीईआरटी के, तब हम बात करेंगे वो। अभी हम बात कर रहे हैं बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर। नॉमेनक्लेचर का मीनिंग जो है प्रीवियस अपलोड है मैंने बताया था आपको कि नॉमेनक्लेचर का मीन्स होता है कि किसी भी ऑर्गेनिज्म्स को हम एक सिस्टमेटिक या सिस्टम के थ्रू जो है नेम प्रोवाइड करेंगे। अब यहाँ बायनोमियल आया, दैट मीन्स हम क्या करेंगे, जो भी नेम प्रोवाइड करेंगे हम ईच एंड एवरी स्पीस ऑर्गेनिज्म्स के स्पीस नहीं ऑर्गेनिज्म्स को हम क्या करेंगे, टू नेम्स प्रोवाइड करेंगे। अब टू नेम सिस्टम जब आया वो दिया हम कार्लस लीनियस ने। एक्चुअल में कार्लस लीनियन का, लीनियस का जो नेम है कार्ल वोन लीनन है। इनका नेम बताएं अगर हम बात करें तो इनके नेम की बात करें तो इनका नेम जो है कार्ल वोन लीनन है। बट अगर इनके नेम की बात करें आज जो हम यूज़ कर रहे हैं कार्लस लीनियस यूज़ कर रहे हैं। क्यों यूज़ कर रहे हैं? इन्होंने क्या किया, ये जो है फादर ऑफ नॉमेनक्लेचर है, फादर ऑफ टेक्सोनॉमी बोलते हैं इन्हें, ठीक। फादर ऑफ टेक्सोनॉमी इन्हें बोलने का रीज़न क्योंकि इन्होंने टेक्सोनॉमी जो है, अभी आगे पढ़ेंगे टेक्सोनॉमी क्या है, टेक्सोनॉमी के स्टार्ट जो किया है इन्होंने किया, टेक्सोनॉमी क्या होता है आगे ही पढ़ेंगे, अभी नहीं डिस्कस कर रहे हैं, आएगा अभी वो, ठीक। तो बात करें इनकी कि इनके टू नेम कैसे बने, थ्री नेम से कार्ल वॉन लिनन। इन्होंने क्या किया, लैनिन लैटिन वर्ड स्टार्ट किया, इन्होंने जो स्टार्ट किया लैटिन वर्ड में स्टार्ट किया। तो इनका नेम जो है इन्होंने सबसे पहले अपने नेम को ही टू नेम सिस्टम में लेके आया। कार्ल वॉन लीनियस ने अपना नेम बनाया कार्लस लीनियस नेम बनाया, ठीक, अपना नेम दिया। फिर उसके बाद जो प्लांट एनिमल्स हैं उनके नेम देना स्टार्ट किया। इनकी एक बुक है सिस्टमा नेचर, जिन्होंने, जिसमें इन्होंने अराउंड सिक्स थाउजेंड प्लांट्स वैरायटीज़ के को डिफरेंट डिफरेंट नेम दिए, ठीक। तो जैसे यहाँ से देखें हम कि जैसे ये हमारा फर्स्ट पॉइंट है, binomial nomenclature is a system of naming species by giving each a name compose of two components. तो जितनी भी स्पीसीज हैं उनको एक नेम दें हम, ठीक, जिसके अंदर दो कंपोनेंट होंगे उनके, एक होगा हमारा जेनरिक नेम जिसे हम जीनस बोलते हैं, दूसरा स्पीसीज नेम होगा। तो ये दो करेक्टर यूज़ करके इन्होंने क्या किया, बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर देना स्टार्ट किया या नॉमेनक्लेट करना स्टार्ट किया। अब जो modern system of binomial nomenclature है वो उसको भी मॉडर्न अभी भी हम यही यूज़ करते हैं, इसलिए मॉडर्न कॉल करते हैं, वो भी यही है। और इन्हें क्या बोलते हैं, फादर ऑफ टैक्सोनॉमी बोलते हैं। अब इसे नेक्स्ट पेज पे जाएँ और हम बात करें कि बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर के रूल्स क्या हैं। तो बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर के जो रूल्स हैं वो बेसिकली रूल्स हमारे हैं क्या, यहाँ फाइव पॉइंट में रखा है जिसमें फोर पॉइंट रूल्स के हैं और एक पॉइंट एग्जाम्पल में बता रखा है कि क्या हो सकता है। फर्स्ट पॉइंट की बात करें हम तो biological name are usually written in Latin word and in italics font. तो जो बायोलॉजिकल नेम्स हैं, साइंटिफिक नेम्स हैं ऑर्गेनिज्म्स के, वो क्या हैं, दो में होंगे, एक तो लैटिन वर्ड यूज़ करेंगे, दूसरा इटैलिक में, लैटिन वर्ड और इटैलिक। उसके बाद के scientific name usually content two parts, अभी पीछे बात आई थी इसकी, टू पार्ट्स होगा। एक जो होगा फर्स्ट वर्ड जो होगा हमारा जीनस होगा, सेकेंड वर्ड जो होगा हमारा स्पीसीज या स्पेसिफिक एपिथलेट बोलते हैं, जिसे हम बात करें क्या स्पेसिफिक एपिथलेट जो है वो यूज़ करते हैं। तीसरे, तीसरे बात करें थर्ड पॉइंट पर अगर हम आए कि फर्स्ट पॉइंट हम आते कि बायोलॉजिकल नेम जो होंगे लैटिन में होंगे और इटैलिक फॉन्ट में होगा। दूसरा आया कि जो जीनस है वो क्या होगा, फर्स्ट वर्ड होगा, स्पीसीज सेकेंड वर्ड होगा। अब जीनस जो थर्ड पॉइंट आया इस पॉइंट में कह रहा है कि जीनस नेम जो स्टार्ट होगा कैपिटल लेटर से स्टार्ट होगा, जीनस नेम जो है कैपिटल लेटर से स्टार्ट होगा। वहीं स्पीसीज नेम की बात करें वो स्टार्ट होगा किससे, स्मॉल लेटर से स्टार्ट होगा। ठीक, अब दूसरी बात आई कि जो बायोलॉजिकल नेम्स हैं वो एक तो हम टाइप्ड फॉर्म में लिखेंगे, एक हम हैंड रिटन लिखेंगे, क्लियर, या एक प्रिंटेड फॉर्म हो गया, जैसे यहाँ गिवन इस पॉइंट में कि बायोलॉजिकल नेम अगर प्रिंटेड है तो वो हमेशा इटैलिक में ही होंगे, ठीक। और वहीं बात करें, और ये इटैलिक इंडिकेट क्या कर रहा है, लैटिन ओरिजिन इंडिकेट कर रहा है। वहीं अंडरलाइन, अंडरलाइन करेंगे जब ये हाथ से लिखे होंगे, हैंड रिटन होंगे, ठीक। तो इस तरह फोर रूल्स हम यूज़ करते हैं। ये सेम आपने नाइन्थ में पढ़ा था, आज जाके आप भी यही पढ़ रहे हो कि बायोलॉजिकल नेम जो है लैटिन वर्ड है, लैटिन में होंगे और इटैलिक में लिखे जाएंगे। पहला लेटर कैपिटल होगा जो कि जीनस होगा, सेकंड लेटर का फर्स्ट लेटर स्मॉल होगा जो कि स्पीसीज होगा। जब प्रिंटेड फॉर्म में कर रहे होंगे या कंप्यूटराइज टाइप कर रहे होंगे तो हम इटैलिक फॉन्ट यूज़ करेंगे, और अगर हम जो है इसको हैंड रिटन लिख रहे हैं तो हम ईच एंड एवरी प्लेसेस पे जो है इसको अंडरलाइन करेंगे सेपरेटली, ठीक। जैसे यहाँ मैंगीफेरा इंडिका जो है, मैंगीफेरा इंडिका मैंने इटैलिक में यूज़ किया है, ठीक। मैंगीफेरा जो है जीनस है, एम कैपिटल है, इंडिका स्पीसीज है, आई स्मॉल लेटर में। वहीं होमो सैपियंस में सेम चीज़ आप ऑब्जर्व करोगे। ओराइजा सटाइवा जो और राइस का नेम है, पैडी क्रॉप का जो पैडी का जो नेम है वो भी आप देखो इटैलिक में, और वीट का ट्रिटिकम एस्टिवम जो है वो भी आपको इटैलिक फॉन्ट में मिला, इसलिए अंडरलाइन नहीं है। लेकिन जब भी हम हैंड रिटन लिखेंगे कहीं पे तो इसे हम अंडरलाइन फॉर्म करेंगे सेपरेटली। क्लियर? तो ये रूल्स ऑफ नॉमेनक्लेचर हो गया। बायोनॉमिनल नॉमेनक्लेचर में हमें इतना ही करना, बुक में तो काफ़ी ज़्यादा गिवन है, लेकिन यहाँ पे हम इतना ही करेंगे और यही इंपॉर्टेंट थिंग्स हैं। अब नेक्स्ट हम बात करें किसकी, क्लासिफिकेशन की। किसकी क्लासिफिकेशन की बात करें, जो फर्स्ट पॉइंट यहाँ गिवन है क्लासिफिकेशन, फिर taxon, taxonomy, Carolus Linnaeus regard as the father of taxonomy, ये प्रीवियसली बात कर ली हमने। अब जो क्लासिफिकेशन होगा, क्लासिफिकेशन होगा, it is the process of grouping organism into categories based on easily observable character. तो हम क्लासिफिकेशन करेंगे ऑर्गेनिम्स को और किस बेस पे करेंगे, ईजिली ऑब्जर्वेबल करेक्टर्स पे करेंगे, जो ईजिली हमें ऑब्जर्व हो जाए। ठीक, स्टार्टिंग में हमने ईजिली किए थे, लेकिन लेटर ऑन अब जो हम बहुत सारे कॉम्प्लेक्स करेक्टर्स जो हैं उनको भी यूटिलाइज करते हैं क्लासिफिकेशन के लिए। ठीक, फिर हम बात करें, यहीं पे एक और बात करें, हम क्लासिफिकेशन की नीड ही क्यों पड़ी हमें, या आज हम इन्हें पढ़ क्यों रहे हैं। इसकी नीड इसलिए पड़ी कि जिसे मैंने स्टार्टिंग बताया बायोडाइवर्सिटी वाले हम 1.7 टू 1.8 मिलियन स्पीसीज है हमारे पास, तो इतने लोगों का, इतने स्पीसीज का रिकॉर्ड रखना, रिमेम्बराइज करना या रिकॉर्ड में जानना आसान नहीं था, इसलिए हमने उनको ग्रुप्स में डिवाइड करना स्टार्ट किया, जिससे कि हमारे पास नंबर ऑफ ऑर्गेनिम्स कम हो जाए और ईजिली हम उन्हें स्टडी कर लें। इसलिए हमने क्या किया, हमने जो ऑर्गेनिम्स हैं उनके, जैसे यहाँ पे बात करें, हमने करेक्टर देखना स्टार्ट किया। हमने, हमें कोई एक प्लांट मिला, हमने उसके करेक्टर ऑब्जर्व किए, करेक्टर का ऑब्जर्व किया, जो ऑब्जर्वेशन है वही आइडेंटिफिकेशन हुआ। अब आइडेंटिफाई कर लिया, फिर हमने आइडेंटिफाई करने में जो करेक्टर्स मिले हमें, कुछ करेक्टर्स हमने जब देखना स्टार्ट किया, जो दूसरे हमें नोन प्लांट थे उसे देखना स्टार्ट किया, तो कुछ से हमें सिमिलर करेक्टर्स मिले, कुछ डिसिमिलर मिले। जिसमें हमें सिमिलर करेक्टर मिले हमने इसको प्लेस करना स्टार्ट किया। अब जब उसने प्लेस कर दिया हमने, अब हमने क्या किया, इसको नेम देना स्टार्ट किया। नेम कौन सा, बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर। क्लियर, ये करना स्टार्ट किया किसमें, क्लासिफिकेशन में। इसी को बोलते हैं, ये किसमें आता है, जो क्लासिफिकेशन आता है ये प्रोसेस ऑफ टैक्सोनॉमी में आता है। अब आगे बात करें टैक्सोनॉमी है क्या। फर्स्ट टैक्सॉन की बात करें, taxon the scientific term for any unit use in the science और बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन is called taxon. ठीक, तो अगर हम किसी एक यूनिट की, किसी एक ऑर्गेनिम्स की जो है पूरी हम पता कर रहे हैं कि वो किस किंगडम को बिलोंग कर रहा है, किस फाइलम को बिलोंग कर रहा है, किस क्लास को करेगा, फिर ऑर्डर को करेगा, फैमिली को, फिर स्पीसीज को, फिर जीनस को। तो अगर हम एक सिंगल स्टडी कर रहे हैं तो वो हमारा क्या टैक्सॉन है। वहीं हम लार्जर व्यू में कर रहे हैं हम तो हमारा क्या टैक्सॉनमी हो गया।
लार्जर व्यू में क्या हो गया, टैक्सोनॉमी मीन्स पूरे किंगडम की बात कर रहे हैं हम, पूरे एनिमल किंगडम की बात कर रहे हैं। एनिमल किंगडम में कितने फाइलम हैं, फिर फाइलम की कितनी सब क्लासेस हैं, क्लासेस के बाद ऑर्डर है, ऑर्डर में सब ऑर्डर्स हैं, फिर फैमिली है, सब फैमिली है, फिर कितनी स्पीसीज हैं, कितने जीनस हैं, और एक जीनस में कितनी स्पीसीज हैं, वो सारी बातें करेंगे। ठीक, तो वो कौन सा हो गया हमारा, टैक्सोनॉमी हो गया। Taxonomy is the science of defining group of biological organism on the basis of shared characters and giving name to those group. Clear? तो टैक्सोनॉमी क्या ब्रांच ऑफ science है जो डील करती किससे, क्लासिफिकेशन से और उनके नेमिंग से। और वो जो चीज़ें होंगी, प्रोसेस होगी टैक्सोनॉमी, ये अभी हमने पहले बात की कि पहले क्या होगा, हम करेक्टराइजेशन करेंगे, जो भी प्लांट मिला या एनिमल मिला उसमें करेक्टर देखना स्टार्ट किया, फिर उन करेक्टर्स को हमने आइडेंटिफाई किया सिमिलरिटी डिसिमिलरिटी के अकॉर्डिंग, फिर हमने उनको क्लासीफाई कर दिया। क्लासीफाई करने के बाद हमने देखा कि अब हमें उन्हें कोई नेम देना होगा, तो हमने क्या किया, बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर जो है उसको यूटिलाइज करके आईसीबीएन अगर प्लांट में है तो आईसीबीएन ने उनको नेम दे दिया, और अगर एनिमल है तो आईसीजेडएन ने उनको नेम दे दिया, और ये कंप्लीट हो गया, प्रोसेस ऑफ टैक्सोनॉमी खत्म हो गई, और अब हमारे पास आ जाएगी पढ़ने के लिए। ठीक, अब फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले पेज पे, सिस्टमेटिक। तो टैक्सोनॉमी के साथ साथ एक ब्रांच है और बायोलॉजी की सिस्टमेटिक। अब सिस्टमेटिक वर्ड से ही समझ में आता है कि सिस्टमेटिक का मतलब किसी एक से बना है। सिस्टम एक वर्ड है या सिस्टमा यहाँ से यहाँ गिवन हमें, सिस्टमा एक वर्ड गिवन है, ठीक। आ, इसकी बात करें तो ये इससे बना है हमारा, किससे, सिस्टमा से। सिस्टमा का मतलब होता है कोई भी चीज़ ऑर्डरली चलेगा, कोई चीज़ जो है ऑर्डरली चलेगा। जैसे हम काउंटिंग करें one two three four, alphabets पढ़े ए बी सी डी, तो ये क्या सिस्टम में चल रहा है, जो सिस्टम बनाया हुआ है। ठीक, तो हम क्या करें, जो टैक्सोनॉमी है उसके लिए एक सिस्टम बनाएं। टैक्सोनॉमी करने के लिए हम एक सिस्टम बनाया और उस सिस्टम को हम क्या बोलते हैं, सिस्टमैटिक्स बोलते हैं। The word systematic derive from Latin word systema means systematic arrangement of organisms. ठीक, तो सिस्टमेटिक अरेंजमेंट तो हर जगह होता है, लेकिन यहाँ पे हमने बायोलॉजी में यूज़ किया, इसलिए हम किसका क्या बोल रहे हैं, सिस्टमेटिक अरेंजमेंट ऑफ ऑर्गेनिज्म, किसका मीनिंग है, लैटिन वर्ड सिस्टमा का। अब सेकेंड पॉइंट पे आए अगर हम, कहाँ पे, सेकेंड पॉइंट में systematic is the study of diversification of living form both past and present and the relationship among the living thing through the time. तो यहाँ पे हम बात करें तो यहाँ हम कहते हैं सिस्टमेटिक जो है हमें हेल्प करता है स्टडी ऑफ डाइवर्सिफिकेशन, जो हमारे सराउंडिंग में डाइवर्सिटी प्रेजेंट है उनको स्टडी करने में हेल्प करता है। ठीक, और ये दोनों कंसीडर करेगा, प्रेजेंट जो अभी हम बात करें, जैसे कोई प्लांट अभी हमें मिला है और हमारे आसपास में उसके सिमिलर प्लांट मिला है या डिसिमिलर प्लांट मिला है, उसकी बात तो करेंगे, उसके साथ साथ हम बात करेंगे किसकी, पास्ट की। पास्ट मीन्स कि ऐसा ही कोई प्लांट पहले प्रेजेंट था, आज प्रेजेंट नहीं है, एक्सटिंक्ट हो गया।
या अब अवेलेबल नहीं है, या किसी पार्टिकुलर एरिया में प्लांट पाया जाता था अब वहाँ नहीं पाया जाता तो because of some natural calamity, जैसे लैंडस्लाइड हो गया तो पूरा का पूरा जो है वो फॉरेस्ट ख़त्म हो गया, या वोल्केनिक इरप्शन हो गया तो पूरा का पूरा फॉरेस्ट कंप्लीट हो गया, या ज्योग्राफिकल कंडीशन चेंज हुई जिससे कि पूरा एरिया वो सबमर्ज हो गया, तो वो उसी एरिया मिलता था। लेकिन अब हमें यहाँ मिला है ये प्लांट, तो हम इसके पास्ट अगर हमें उस एरिया हमने रिसर्च किया और हमें फॉसिल मिला है तो उससे इसे कोरिलेट करेंगे। उसके साथ साथ जो अदर प्लांट्स हैं, जो अदर प्लांट्स हैं उनमें भी हम करेंगे, इनके बीच में रिलेशनशिप निकालेंगे। जैसे अभी आप पढ़ोगे नेक्स्ट चैप्टर में, सेकंड चैप्टर में कि सेकंड चैप्टर में पढ़ोगे कि हमारे पास एक किंगडम है प्रोटिस्टा, उसके अंदर कुछ ऐसे uh, कैसे कुछ ऐसे मिलेंगे हमें लिविंग थिंग जिनके करेक्टरिस्टिक प्लांट की तरह होंगे, कुछ ऐसे मिलेंगे जो एनिमल की तरह होंगे, कुछ ऐसे मिलेंगे जो फंगस की तरह होंगे। ठीक, तो हमें कैसे पता चला, जब हमने सिस्टमेटिकली स्टडी करना स्टार्ट किया, जो डाइवर्सिटी प्रेजेंट है वो हमने स्टडी किया, तो हमें पता चला कि हमारे पास एक ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जो एकदम डिफरेंट हैं अगर हम बात करें कि जिससे रिलेशन बता रहे हैं, लेकिन कुछ करेक्टर्स में उनसे सिमिलर हैं, इसीलिए हमने उन्हें प्लांट लाइक, एनिमल लाइक या फंगस लाइक बोल दिया। अब फिर से लिनियस आ गया। Linnaeus use Systema Naturae as the title of his publication. अभी मैंने बताया था आपको कि पीछे जब कार्लस लिनियस की बात की थी कि सिस्टमा नेचर जो है उनकी बुक थी, उसमें अराउंड सिक्स थाउजेंड प्लांट्स के बारे में उन्होंने जो है नेमिंग दी थी। ठीक, तो ये भी हमारा पेज कंप्लीट हो गया। अब नेक्स्ट पेज की तरफ मूव करें जो सिंपली टैक्सोनॉमिकल categories के बारे में बताएगा। टैक्सोनॉमिकल categories जो भी मैंने आपको बोला था याद नहीं होगा, भूल गए होगे। Kingdom, phylum, class, order, family, genus, species, ये सारे क्या टैक्सोनॉमिकल categories हैं। ये सभी क्या टैक्सोनॉमिकल categories है। और इसमें सिंगल एक की बात करें तो उनको हम बोलते हैं रैंक। जैसे हमने बात किया क्लास की बात की तो ये रैंक है, ऑर्डर की बात की ये रैंक है। क्लियर? तो ये काफ़ी क्लास और कैटेगरी और रैंक में काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन होती है। तो कैटेगराइज की हम पूरी बात कर रहे हैं और रैंक की बात करें सिंपली एक की बात करेंगे। ठीक, अब ये चीज़ आएगा अभी हमारा आगे। अब जो स्टार्ट करें टैक्सोनॉमिकल कैटेगरी में होगा क्या, ये इन्वॉल्व है। फर्स्ट बात करें, classification involve hierarchy of steps where each step represent a rank और कैटेगरी। ठीक, टैक्सोनॉमी कैटेगरी जो है वो क्लास उसमें हायरार्किकल इन्वॉल्वमेंट होगी स्टेप्स की जिनको रैंक और कैटेगरी बोलते हैं। तो मैंने क्या बोला, कैटेगरी सारे होंगे, कैटेगराइज किया हमने, जैसे हमने हमारे पास जैसे अर्थवर्म आ गया, या सिंपली हम बात करें किसकी, आ, हम ह्यूमन की बात कर दें, या जो है अभी हमारे पास आगे आएगा उनकी बात कर दें, जैसे ह्यूमन की बात करें तो ह्यूमन की बात करें या सिंपली टाइगर की बात कर लें। टाइगर जो है आ, वो किंगडम एनिमलिया को बिलोंग करेगा, किंगडम एनिमल्स को बिलोंग करता है। फाइलम हम उसका मैमलिया हो गया, ठीक, सॉरी फाइलम कॉर्डेटा हो गया या कॉर्डेटा हो गया। और वहीं हम बात करें क्लास की तो मैमलिया हो गया। ऑर्डर की बात करें तो कार्निवोरा हो गया। वहीं हम बात करें उसकी फैमिली की तो फेलिस हो गया। और वहीं उसकी स्पीसीज की बात करें तो हो गया टाइग्रिस। और जीनस की बात करें पैंथरा। तो ये अभी जो बोल रहा हूँ समझ में नहीं आ रहा होगा, लेकिन लेटर ऑन अभी जब वन बाई वन डिस्कस करना स्टार्ट करें तो समझ में आएगा ये। फिर रैंक कैटेगरी की बात हो गई, तो वहीं अगर हम बात करें सिर्फ फाइलम की बात करें तो ये रैंक है। वहीं हम सबकी बात करेंगे तो हम कैटेगरी कैटेगराइज की बात करेंगे। Various steps of the classification hierarchy are called taxonomic categories. तो अभी आया जो वेरियस स्टेप्स हैं वो क्या हो गए, कैटेगरीज हो गए हैं। Each level in the hierarchy represent an increase in organisational complexity. जैसे जैसे हम स्पीसीज फाइलम किंगडम से किंगडम से जो है स्पीसीज की तरफ बढ़ेंगे, वैसे से जो कॉम्प्लेक्सिटी इंक्रीज होती जाएगी। और सिमिलर करेक्टर्स की बात करें, दो चीज़ की बात करें, कॉम्प्लेक्सिटी इंक्रीज क्या होगी, ऊपर से नीचे की तरफ इंक्रीज होगी। वहीं अगर हम सिमिलर कैरेक्टर्स की बात करें तो जब हम नीचे से ऊपर जाते हैं तब इंक्रीज होगा। ये नीचे से ऊपर क्या, ऊपर से नीचे क्या, अभी एकदम लास्ट में बात करेंगे हम। अब आया हमारा फर्स्ट कैटेगरी जो रैंक है, बात करें स्पीसीज। स्पीसीज वर्ड कई जगह आपने इससे पहले पढ़ा है। स्पीसीज वो मीन्स क्या होता है, species is a group, species is a group of individual in which the individuals can interbreed, can interbreed among themselves. तो स्पीसीज वो हैं जो आपस में इंटरब्रीड कर सके हैं। जैसे टाइगर है, लायन है, ठीक, लेपर्ड है, तो ये अलग-अलग स्पीसीज हैं। जैसे लायन की बात करें तो जो है, आ, अल, अल, आ, इसका जो पूरा नेम बात करें, साइंटिफिक नेम की बात करें, इसका नाम है पैंथरा पार्डस। टाइगर की बात करें पैंथरा टाइग्रिस। लेपर्ड की बात करें आ, या इन दो में हम बात, बात कर लें तो इनकी बात करें, इन दोनों की बात करें तो हमने देखा कि स्पीसीज अलग हुई, जीनस सेम है, स्पीसीज अलग है, जीनस सेम है, लेकिन हम यहाँ क्या कह रहे हैं कि स्पीसीज किसे बोलते हैं, जो आपस में इंटरब्रीड कर पाएँ। तो टाइग्रिस जितने भी टाइगर्स हैं वो आपस में इंटरब्रीड कर पाएंगे। लायन जो है और टाइगर जो है उनकी एक ही, आ, एक सेकेंड इसमें कंफ्यूजन हो गया यहाँ पे, हाँ रिपीट कर रहा हूँ। अभी मैंने जो नेम लिए हैं Panthera tigris, Panthera pardus leopard का साइंटिफिक नेम है, पैंथरा लियो जो है वो लायन का है। तो ये रिपीट कर रहा हूँ, यहाँ मिल गया, कंफ्यूजन हो रहा था, ठीक। तो रिपीट कर दूँ ये दोबारा से। स्पीसीज जो है, स्पीसीज क्या ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल जो इंटरब्रीड कर सकते हैं, जिनमें कैपेबिलिटी इंटरब्रीड करने की। तो यहाँ तीन एग्जाम्पल लिया मैंने, पैंथरा पार्डस जो लेपर्ड की साइंटिफिक नेम है, पैंथरा टाइग्रिस जो टाइगर का साइंटिफिक नेम है, और पैंथरा लियो जो है वो लायन का साइंटिफिक नेम है। क्लियर? अब जो है हम देख रहे हैं तीनों में पैंथरा आ रहा है, जीनस कॉमन आ रहा है, स्पीसीज डिफरेंट है। क्लियर? और हम क्या कह रहे हैं, स्पीसीज कौन होगा जो आपस में इंटरब्रीड कर पाए, इसका मतलब ये इंटरब्रीड नहीं कर पाएंगे। क्लियर? लेकिन जो टाइग्रिस के जो अदर मेंबर्स हैं वो सभी आपस में इंटरब्रीड कर पाएंगे। Member of species have large number of similar characters, और सबसे ज़्यादा सिमिलर करेक्टर्स मिलेंगे हमें कहाँ पे, स्पीसीज में। सबसे ज़्यादा करेक्टर्स जो मिलेंगे कहाँ मिलेंगे, स्पीसीज में। अब जैसे हम ऊपर जाएंगे जीनस में, यहाँ पे करेक्टर कम हो जाएंगे, फिर फैमिली में जाएंगे, यहाँ पे करेक्टर कम हो जाएंगे। क्लियर? तो ये सा-, ये सारी चीज़ें हैं। फिर वहीं हम, अ, नेक्स्ट बात करें, एक second, hmm, A group of closely related species is called genus. A group of closely related species जो है उसे हम जीनस कहते हैं। जो क्लोजली रिलेटेड है, रिलेशन है, उन वो कौन से हो गए, हमारे जीनस हो गए। जैसे एग्जांपल यहाँ पे दो दिए हैं, potato, tomato, brinjal are three different species. पीछे बात करें जैसे यहाँ पे गिवन भी था, जैसे दो के नेम गिवन भी थे यहाँ पे, जैसे मैंगो का हो गया, पोटैटो हो गया, तो सॉरी, ये तीनों अलग-अलग स्पीसीज दे रखे हैं यहाँ पे, यही बात करते हैं हम, ठीक। अ, फिर हम बात करें a group of closely related species, एक second, species is called genus. जो क्लोजली रिलेटेड स्पीसीज हैं उन्हें क्या बोल रहे हैं हम, जीनस बोल रहे हैं। जैसे यहाँ एग्जांपल समझे हम इस चीज़ को कैसे, potato, tomato, brinjal are three different species but all belong to genus. ये तीन डिफरेंट स्पीसीज हैं लेकिन एक ही जीनस को बिलोंग कर रहे हैं, ठीक। इनके जीनस, अ, स्पीसीज अलग-अलग है। वहीं लायन का भी एग्जांपल दिया था मैंने, वो आगे यहाँ पे जीनस सेम है, पैंथरा लियो लायन हो गया, पैंथरा पार्डस लेपर्ड हो गया, टाइगर कौन सा हो गया, पैंथरा टाइग्रिस। तो यहाँ स्पीसीज डिफरेंट मिल रहे हैं लेकिन हमें क्या मिल रहे हैं, जो जीनस है वो सेम मिल रहे हैं। क्लियर? अ क्लोजली रिलेटेड स्पीसीज कौन से हो गए, जीनस हो गए। अब सेम डेफिनेशन जो आगे हम यही यूज करते रहेंगे, जैसे अभी हम बात करें किसकी, फैमिली की। फैमिली में अगर हम देखें तो यहाँ पे क्या होगा कि यहाँ पे क्या डेफिनेशन आ गए, अब जैसे बात करें a group of closely related genera is called a family. पहले क्या था, a group of, uh, related species known as genera, a group of related genera is called family. Clear? तो अब हम फैमिली पे आ गए, ये हमारा थर्ड स्टेप है। अब फैमिली में क्या होगा, family are characterize on the basis of both vegetative and reproductive feature. तो यहाँ हम दोनों फीचर जो है वो यूटिलाइज करेंगे, कौन कौन से, वेजिटेटिव भी और रिप्रोडक्टिव भी। अब जैसे एग्जांपल यहाँ हमें दो दिए हैं, एनिमल और प्लांट के दिए हैं, थ्री डिफरेंट जेनरा हैं, सोलेनम, पिटूनिया, धतूरा। इनके तीनों के जो है हमें क्या मिले, डिफरेंट जीनस है, ठीक, इनमें सोलेनम में बहुत सारे स्पीसीज मिलेंगी, पिटूनिया की बहुत सारे स्पीसीज मिलेंगी, धतूरा में वैरायटीज मिलेंगी हमें, स्पीसीज मिलेंगी। लेकिन हम बात करें इनकी फैमिली की, इनकी फैमिली की बात करें, इन तीनों की फैमिली एक हो गई। क्लियर? पहले स्पीसीज अलग अलग थी, जीनस एक हो गया, अब जीनस अलग अलग थे, स्पीसीज फैमिली में एक आ गया। क्लियर? अब वहीं हम बात करें किसकी, एनी एनिमल्स की बात करें, genus Panthera, genus Felis belong to family Felidae. ठीक, अब पैंथरा जो है, पैंथरा जो है वो क्या, किसको, पैंथरा लायन के लिए यूज़ करते हैं हम। ठीक, पैंथरा हम किसके लिए यूज़ किया, लायन के लिए यूज़ किए। पैंथरा यूज़ किया टाइगर के लिए, लेपर्ड के लिए। क्लियर? लेकिन अब जो एक फैमिली किसमें आए, फेलिस में आए। फेलिस किसकी, फेलिस कौन है, फेलिस है कैट। फेलिस किसका जीनस है, कैट का जीनस है। और फैमिली कौन सी आ गई, फेलिडे। फेलिस ये था, यहाँ फेलिडे आ गया। That means क्या हुआ कि जो फैमिली किसकी फैमिली हो गई, कैट फैमिली। अब ये सारे किसमें आ गए, कैट फैमिली में आ गए। तो ये धीरे धीरे देखेंगे हम कि आगे से हम बढ़ते जाएँगे वैसे से होगा क्या कि सभी जो है, जो लार्जर ग्रुप है वो एक ग्रुप में आके जो है सिमटता चला जाएगा। ठीक, फिर आगे मूव करें से हम नेक्स्ट पे जाएं। एक और इम्पोर्टेंट यहाँ बात करनी है, यहाँ एक और बात करनी है, यहाँ पे इसकी और यहाँ पे ये बात करनी है। ठीक, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी ज़्यादा एम सी क्यूज में पूछे जाते हैं कि जो फैमिलीज़ हैं उनको हम आइडेंटिफाई कैसे कर लें, ये फैमिली है प्लांट की फैमिली या एनिमल की फैमिली है। प्लांट की फैमिली एनिमल की फैमिली के लिए आइडेंटिफाई करने सबसे ईजी मेथड है इनका सफिक्स। इनमें सफिक्स हम देखेंगे, जितनी ही प्लांट की फैमिलीज होंगी उसमें प्लांट की फैमिली में सी ई ए ई या ए सी ई ए ई जो है ये सफिक्स इंक्लूडेड है, तो वो फैमिली किसकी हो गई, प्लांट की हो गई। वहीं अगर जो है ए ई ऐड है, अगर ए ई ऐड है एज ए सफिक्स, तो वो फैमिली किसकी हो गई, वो फैमिली हो गई किसकी, एनिमल की। तो ये दोनों डिफरेंस है, ईजिली हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। कहीं भी बहुत सारी फैमिलीज़ हैं तो उनके बीच में कि ये प्लांट की फैमिली है या एनिमल की फैमिली है, तो इस सफिक्स को देख के भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब जो नेक्स्ट हम बात करें, नेक्स्ट कैटेगरी, टैक्सोनॉमी कैटेगरी जो है वो क्या है हमारी order. A group of closely related family is called order. Clear, same definition चल रही है जीनस से, जीनस की सेम थी, फैमिली की सेम थी, अब यहाँ पे ऑर्डर की सेम है, आगे क्लास की भी सेम ही रहेगी। A group of closely related families is called order and order and other higher taxonomic category are identified based on the aggregate of character. तो यहाँ पे जो करेक्टर्स हैं हम एग्रीगेट है, अलग अलग करेक्टर्स हम यूटिलाइज करते हैं अलग अलग जगह पे। प्लांट में कुछ और करेक्टर्स लेंगे, एनिमल्स में कुछ और करेक्टर लेंगे। जैसे एनिमल्स में करेक्टर लेते हैं हम मेनली जो है उनका फीडिंग हैबिट, वो हर्बीवोर हैं या कार्निवोर हैं या ओमनीवोर हैं, या उसके अकॉर्डिंग जनरली हम ये यूज़ करते हैं। तो जैसे यहाँ पे यूज़ किया है वो जो यूज़ किया है वो मेनली क्या यूज़ किया है, यहाँ पे यूज़ किया है फीडिंग हैबिट यूज़ किया है। ठीक है, स्टार्ट करें।
एग्जाम्पल से plant like Convolvulaceae Solanaceae are include in order Polemoniales. कहाँ ऐड किए गए? पॉलीमोनालेज में ऐड किए। वहीं एनिमल की बात करें, ठीक, in animals Felidae Canidae belongs to order Carnivora. अब फेलिडे जो है कैट की फैमिली है, फेलिडे जो है कैट की फैमिली है, और कोनिडे जो है वो किसकी फैमिली है? डॉग की फैमिली है। अब टाइगर, कैट, डॉग एक ही जगह आ गए। किस बेस पे आए? कार्निवोरा पे आए। किस बेस पे? कार्निवोरा पे, कि ये सभी क्या हैं? कार्निवोरस एनिमल्स हैं जो कि डायरेक्टली डिपेंड करते हैं फ्लैश पे, ठीक। उसके अकॉर्डिंग जो है किस पे आ गए? एक फैमिली में आ गए। और एक और चीज़ जो भी मैंने अभी रिपीट किया था, बात करें हम, जैसे यहाँ पे देखोगे ए सी ई ए ई आ गया, ए सी ई ए ई आ गया। ये मैंने बताया था कि जो प्लांट की फैमिलीज होंगी वहाँ सफिक्स रहेगा, दोनों फैमिलीज में देखो सफिक्स आ गया। फिर यहाँ एनिमल की फैमिली ए ई ए ई दोनों में सफिक्स आ गया, क्लियर। तो ये चीज़ हमेशा याद रखना कि जहाँ भी फैमिलीज होंगी, फैमिलीज को आइडेंटिफाई करने के लिए सिंपली वहाँ जो सफिक्स लगा है वो हेल्प कर देगा हमें आइडेंटिफाई करने के लिए। अब नेक्स्ट मूव करते हैं हम किसकी तरफ? क्लास की तरफ। ये थर्ड, थर्ड कैटेगरी है हमारी। Class is a major category made of one or more related orders, ठीक। तो वही आ गया कि रिलेटेड ऑर्डर्स जो होंगे वो क्या होंगे? क्लास होंगे। And that possess certain similar characters. यहाँ पे कुछ करेक्टर्स सिमिलर होंगे, जैसे यहाँ पे एग्जांपल दिया हमें किसका, हमें एग्जांपल दिया किसका? मैमलिया का। Class Mammalia have a number of order like Carnivora, Rodentia, Primata, Insectivora etcetera, all the possess mammary gland, external ears and hair. तो इन सब में प्रेजेंट है। ऑर्डर अलग अलग है, जैसे कार्निवोरा जो क्या करेंगे मेनली जो है फ्लैश ईट करेंगे। रोडेंशिया, रोडेंशिया की बात करें तो ये ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जो रोडेंट से रैट हो गया, रैट हो गया। प्राइमेट, प्राइमेट हम लोग हो गए, ठीक, प्राइमेट हम लोग हो गए जिनमें मेंस्ट्रुअल साइकिल आएगा। इंसेक्टिवोरा जो इंसेक्ट को कंज्यूम करते हैं, etcetera. All possess mammary gland. जितने भी ये सब हैं ऑर्डर अलग अलग है, लेकिन सब में क्या प्रेजेंट है? मैमरी ग्लैंड प्रेजेंट है, जो कि मैमल्स का करेक्टरिस्टिक फीचर है, क्लियर। और फिर वहीं हम बात करें कि एक्सटर्नल ईयर पिन्ना जो जिससे हमारे प्रेजेंट है, एक्सटर्नल ईयर जो पिन्ना प्रेजेंट है उसकी बात करें तो वो भी जो है सब में प्रेजेंट रहेगा। वहीं हेयर की बात करें तो हेयर भी जो है सब में प्रेजेंट होगा। तो ये तीन जो करेक्टरिस्टिक हैं वो किस में आएंगे? मैमलिया में आएंगे, भले ऑर्डर उनके अलग अलग रहे हों। अब क्लासेस अलग अलग रहेंगी लेकिन सारे किस में आएंगे? फाइलम में आएंगे, जिससे हम नेक्स्ट मूव करते हैं। Phylum, a group of closely related classes is called phylum. A group of closely related, uh, sorry classes called phylum. Same definition repeat हो रही है कि जो रिलेटेड क्लासेस हैं वो किस में आएंगे? फाइलम में आएंगे। In the plant kingdom phylum has been replaced with division. और वहीं हम बात करें प्लांट के केसेस में फाइलम को रिप्लेस करके हम डिवीजन यूज़ करते हैं, ठीक। और एनिमल के केस में हम क्या करते हैं, वहाँ फाइलम यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल, Pisces, Amphibia, Reptilia, Aves and Mammalia belong to phylum Chordata. अब ये जो हमें गिवन है यहाँ पे Pisces, Amphibia, Reptilia, Aves, Mammalia, इनको परम वीर भी बोलते हैं क्योंकि कॉर्डेटा की जो वर्टिब्रेटा डिवीजन है उसमें ये सारे आते हैं। कॉर्डेटा में भी एक डिवीजन प्रेजेंट है, वर्टिब्रेटा सब क्लास है, और वर्टिब्रेटा में हमारे ये सारे आते हैं, कौन से, मैमलिया, ठीक। तो Pisces, Pisces, Amphibia, Reptilia, Aves, Mammalia, ये सारे इसमें आएंगे। वर्टिब्रेटा, वर्टिब्रेटा किसमें आएगा, फाइलम कॉर्डेटा में आएगा। क्लियर। तो ये भी जो क्लियर हो गया हमारा फाइलम क्लियर हो गया। और दूसरी बात सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ क्या रहने वाली ये वाले पॉइंट की कि प्लांट किंगडम में हम यूज़ करेंगे डिवीजन वर्ड, ठीक, फाइलम की जगह, और वहीं एनिमल में हम फाइलम ही यूज़ करेंगे। अब नेक्स्ट और लास्ट हमारा बचा है कौन सा है, kingdom. A group of all the related phylum is called kingdom. जितने भी रिलेटेड फाइलम्स हैं या फाइलर्स हैं वो सारे क्या हो गए, किंगडम्स हो गए। For example the kingdom Plantae comprise all plants from various division, ठीक, जितने भी डिवीजन्स प्रेजेंट हैं वो सारे किस में आ जाएंगे, प्लांट किंगडम में कैटेगराइज होंगे। फिर जितने heterotrophic organism which are eukaryotic and lack cell wall are kept under animal kingdom. जो एनिमल किंगडम में आने वाले ऑर्गेनिज्म वो सारे सारे क्या होंगे, eukaryotic, heterotrophic without cell wall, ये सारे जो है किस में आएंगे, ए, अ, जो है एनिमल किंगडम में आएंगे। अब जो हम बात करें यहाँ पे जो टर्म्स हमने यूज़ किया, species, genus, family, order, class, phylum, kingdom, इन सबको जो है सिंपली हम क्या करें, एक सेंटेंस के थ्रू जो है हम याद कर सकते हैं, जिसे हम मेनोमिक बोलते हैं। अगर हम किसी भी कॉन्सेप्ट को सेंटेंसेस के फॉर्म में रिमेंबर करना चाहते हैं तो उसके लिए हम सेंटेंस फॉर्म करते हैं, उनको हम मेनोमिक बोलते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने बताया कि यहाँ पे हमारे पास किंगडम है, kingdom, phylum, class, order, family, genus, species. हमने इसकी बात की, ये क्या है, taxonomical categories हैं। इनको रिमेंबर करने के लिए एक सिंपल मेनोमिक बनाया हुआ है कि kings play chess on fine green sand. Kings, kings में क्या आ गया, that means kingdom, play for phylum, chess for class, on for order, fine for family, green for genus, sand for species. तो यहाँ पे मेनोमिक क्या हो गया, kings play chess on fine green sand. जैसे बहुत सारे मेनोमिक हैं इसके लिए, लेकिन ये मैंने यहाँ यूज़ किया ईजिली, जिससे कि हम ऑर्डरली इनको याद रखें कि सबसे पहले क्या आएगा, किंगडम आएगा, किंग्स, फाइलम आएगा, प्ले, चेस आएगा, अ, क्लास आएगा, चेस, ऑर्डर आएगा, ऑन, फैमिली आएगा, फाइन एंड ग्रीन, अ, जिसके लिए आ रहा है, जीनस के लिए आ रहा है, और सैंड स्पीसीज के लिए। तो ये हो गया kings play chess on fine green sand. Clear, इस तरह ये कंप्लीट हो गया। अब सबसे लास्ट पेज यहाँ हमारा बचा हुआ है, यहाँ पे उसकी बात करें हम, organism with their taxonomic categories. तो यहाँ पे हमें क्या रखा है, यहाँ पे हमें टैक्सोनॉमिक कॉमन नेम रखे हैं, man, house fly, mango, wheat, और ये बायोलॉजिकल नेम हो गए, बायोनोमियल नेमिंग। और ये हमारा दे रखा है genus, family, order, class, phylum, ये डिवीजन, प्लांट के केस में डिवीजन होगा। क्लियर, तो उसके अकॉर्डिंग जो है हमें यहाँ पे गिवन है।
तो इससे हम बात करें फर्स्ट, तो first Homo sapiens, Homo sapiens genus क्या है, फर्स्ट नेम जीनस होता है, उसके अकॉर्डिंग होमो हो गया। फैमिली क्या, होमिनिडे हो गया। ऑर्डर प्राइमेटा हो गया, क्यों, मेंस्ट्रुअल साइकिल प्रेजेंट है यहाँ पे। क्लास कॉर्डेट हो गया। फाइलम कौन सा है, मैमलिया। वहीं हम बात करें मैंगो की, मैंगीफेरा इंडिका साइंटिफिक नेम हो गया, मैंगीफेरा जो है जीनस नेम, क्लियर। फिर वहीं हम बात करें एनकार्डियसी जो हो गया वो फैमिली नेम हो गया। स्पिंडलेज क्या हो गया, ऑर्डर। वही डाइकोटिल हो गया, कौन सा क्लास। यहाँ मोनोकोट डाइकोट जनरली बात करते हैं हम फ्लावरिंग प्लांट में। मोनोकोट डाइकोट का मीनिंग क्या है, मोनोकोट आपको पता होगा थोड़ा बहुत कि मोनोकोट अगर कोई सीड है उसके अंदर सिंगल लीफ प्रेजेंट है, जैसे वीट हो गया, राइस हो गया, तो हम उसे मोनोकोट बोलते हैं, वीट के एग्जाम्पल भी आ गया। और वहीं अगर दो लीफ प्रेजेंट है सीड के अंदर, दो लीफ प्रेजेंट है, तो वो सीड कौन सा हो गया, डाइकोट हो गया। और डाइकोट हो गया, किसकी बात कर रहे हैं, डिवीजन कौन सा, एंजियोस्पर्म। इस तरह से ये जो है हमारा कंप्लीट हो गया। और यहाँ पे जो है हमारा चैप्टर वन जो है कंप्लीट हो गया। अब जो कल वीडियो अपलोड होगी, वो जो अपलोड होगी वो चैप्टर टू की अपलोड होगी। तो बस आज हम यहीं तक कर रहे हैं।